जय मां अम्बे, जय दुर्गे माँ। 17 अक्टूबर से शरदीय नवरात्रे शुरू हो रहे हैं। शरदीय नवरात्रे किस तरह मनाने चाहिए, हमें किस तरह से पूजा पाठ करना चाहिए, तो इसकी सरल विधि का मैं यहाँ पर वर्णन करने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, 17 अक्टूबर के दिन आपको kalash sthapna का मुहूर्त क्या है। तो मुहूर्त है सुबह साढ़े छः बजे से लेकर 10 बजे तक और अभिजीत मुहूर्त है सुबह साढ़े ग्यारह चालीस से लेकर इलेवन फोर्टी से लेकर ट्वेल्व ट्वेंटी नाइन तक। तो यह समय जो है जगह के हिसाब से थोड़ा इधर उधर हो सकता है, लेकिन आप इसको बड़ा समय मान के चल सकते हैं कि इस समय के अंतर्गत आपको kalash sthapna करनी चाहिए। और kalash sthapna के साथ ही आपको जौ भी बो देने चाहिए एक मिट्टी के बर्तन के अंदर। और क्या करना चाहिए कि सबसे पहले माँ की तस्वीर या माँ की फोटो को घर के ईशान कोण में रख देना चाहिए और उसके ऊपर लाल कपड़ा बिछा के उस जगह को पवित्र करके ये सब आपको करना चाहिए। उसके बाद में kalash sthapna कैसे करनी चाहिए, तो आपको कोई तांबे का या चांदी का लोटा लेकर उसके ऊपर आपको तीन मौली लपेट लेनी चाहिए, उसके ऊपर स्वास्तिक का निशान बना देना चाहिए, उसके अंदर पानी डालकर उसके अंदर सर्वाौषधि डालनी चाहिए, चंदन डालना चाहिए, दक्षिणा डालनी चाहिए, चांदी का सिक्का डालना चाहिए और उसके ऊपर आपको एक बर्तन ढकने के लिए ज़रूर रखना चाहिए। और बर्तन ढकने के जो बर्तन ढक रहे हैं उसके ऊपर आपको अक्षत या चावल रख देने चाहिए और उसके ऊपर आपको नारियल रखना चाहिए। नारियल के ऊपर आपको मौली बांध देनी चाहिए और उसके बाद में नारियल को कैसे रखना चाहिए, तो यहाँ पर आप एक इमेज देख रहे होंगे, इस तरह से रखना चाहिए। किस तरह से कि नारियल आप जब रखें तो नारियल का जो मुंह हो वह आपकी तरफ हो। यह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यह बहुत महत्वपूर्ण बात है। कई लोग नारियल गलत रखते हैं। क्या करेंगे, सबसे पहले वापस बता देता हूं आपको क्या करेंगे। आप एक तांबे का लोटा ले लेंगे, उसके अंदर पानी डाल देंगे, पानी के अंदर उसके अंदर सर्वौषधि डाल देंगे, चंदन डाल देंगे, पुष्प डाल देंगे और दक्षिणा डाल देंगे, चांदी का सिक्का डाल देंगे, सुपारी डाल देंगे, ये सब कुछ डाल देंगे। इसके बाद में इस पे पंच पल्लव जो होते हैं वह रखेंगे। जैसे यहाँ मैंने यहाँ पर आम के पत्ते रखे हैं, तो आप आम के पत्ते रख सकते हैं, पीपल के पत्ते रख सकते हैं, अशोक के पत्ते रख सकते हैं। इस तरह पंच पल्लव जो होते हैं उनमें से किसी के भी पांच पत्ते आप रख सकते हैं। और उसके बाद में इसको ऊपर एक ढक लगाएंगे, ढक्कन लगाना जरूरी होता है। उसके ऊपर अक्षत रख देंगे और अक्षत के ऊपर फिर आपको रखना है नारियल या श्रीफल, और श्रीफल का जो मुंह है वह आपकी तरफ होना चाहिए। ये बात इंपॉर्टेंट है, इस, इस इमेज से आपको समझ में भी आ गई होगी। इस तरह से आप kalash sthapna करेंगे और कलश को कभी भी जमीन पे नहीं रखेंगे। कलश को हमेशा आप जिस तरह से भगवान की मूर्ति को आपने जो लकड़ी के कपाट पे रखा है उसी तरह इसको भी आप लकड़ी के किसी कपाट के ऊपर रखेंगे या कोई भी जो लकड़ी का कोई भी स्ट्रक्चर लेंगे उसके ऊपर रखेंगे, इसको ज़मीन पे नहीं रखेंगे। इस बात का आप ख्याल रखिए। तो इस तरह से आपकी kalash sthapna होगी। और kalash sthapna के साथ ही आप क्या करेंगे कि मिट्टी के बर्तन में जौ को बो देंगे। ये दो काम आप करेंगे। यह सुबह सुबह ही हो गए जाएंगे आपके काम, माँ की मूर्ति रखने के बाद में या माँ की फोटो रखने के बाद में।
अब आपने ये सब कुछ काम कर दिया है। अब क्या करेंगे, अब हम माँ की सरल, किस तरह से सरल विधि से माता की पूजा कर सकते हैं वह बता देता हूँ। मैंने यहाँ पर एक डायग्राम आपको दिख रहा होगा, इसमें अंदर आपको बताया है कि क्रम क्या रखना है अपन को। यह क्रम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हम इस क्रम के अनुसार चलते हैं तो एक तो शास्त्रोक्त विधि का सरल तरीका है इस तरह से क्रम में करने से, और हम किसी चीज़ को भूलते नहीं हैं। और इसी क्रम में हम क्या करते हैं, थाली भी बना देते हैं। थाली में जो हम जो सामान रखते हैं वो इसी क्रम में रख देते हैं जिस क्रम में ये लिस्ट बनी हुई है, जिससे क्या हमें ढूंढना नहीं पड़े पूजा के वक्त कि ये कहाँ चला गया, वो कहाँ चला गया, और किसी चीज़ से हमारी कोई चूक भी नहीं हो जाए। और यह सब जब हम लिस्ट का जो पूरा काम करेंगे तो इन सब के मंत्र होते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं सबके मंत्र देने लग जाऊँगा तो ये वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। तो इस वजह से जो भी लोग हमसे चाहते हैं कि हमें, जैसे कि हमें पुष्प चढ़ाना है तो पुष्प चढ़ाने का मंत्र है, जैसे कि हमें आह्वान करना है तो आह्वान करने का मंत्र है, जैसे कि हमें आचमन करना है तो आचमन करने का मंत्र है। तो हर चीज़ का मंत्र है, है ना। तो उसका मंत्र अगर आपको चाहिए तो आप, आप मुझे व्हाट्सएप पे सेंड कर सकते हैं कि आप मुझे इनके मंत्र भेजिए, तो मैं आपको उन मंत्रों की फ़ोटो सेंड कर दूंगा, तो फिर आप उस तरह से कर सकते हैं। लेकिन अगर आप मंत्रों से नहीं करना चाहते हैं, केवल हिंदी में सरल शब्दों में करना चाहें तो आप इस तरह से कर सकते हैं, वो आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले अपन को ये सब कुछ सामग्रियाँ जो है, इस लिस्ट जो आ रही है, इस लिस्ट को आप स्क्रीनशॉट ले लेना, ये टोटल इन लिस्ट को बना देना। अब मैं बताता हूँ सबसे पहले क्या करना है। जैसे कि सबसे पहले अपन को करना चाहिए आह्वान। आह्वान क्या होता है, सबसे पहले आप होगा संकल्प आपका, वो आप ध्यान रखना, संकल्प कर लेना, आसन शुद्धि कर लेना, उस स्नान से निवृत्त हो जाना, उसके बाद में आपको बैठना है संकल्प वगैरह लेके। अब अपन क्या कर रहे हैं, माता की पूजा शुरू कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, बहुत ही सरल विधि में समझा रहा हूँ आपको, जिससे आप भूले नहीं। जैसे क्या करते हैं, जैसे पहले अपने घर पे माता जी को बुलाना है तो अपन क्या करेंगे कि माता हमारे घर पे आओ, तो इसे बोलते हैं आह्वान। ये संस्कृत में होता है, लेकिन अपन हिंदी में करना चाहो तो हिंदी में, और संस्कृत के लिए जिनको भी श्लोक चाहिए वो मुझसे पर्सनल कॉन्टैक्ट कर दें और व्हाट्सएप पे लिखे कि हमें मंत्र भेजो, मैं उनको मंत्र भेज दूंगा। <clears throat> तो अब क्या हुआ, सबसे पहले आपने आह्वान किया। अब जैसे आपने आह्वान किया, अब माता जी आपके घर पे आ गई है। अब माता जी आपके घर पे आ गई है तो अब आप सबसे पहले क्या करेंगे, अब माता जी को आप आसन देंगे। माता आई है तो माता को आसन देंगे। कोई भी अपने घर में आता है तो अपन क्या करते हैं, बैठने के लिए बोलते हैं, तो उसी तरह से माँ को आसन देंगे। तो आसन कैसे देंगे, पुष्प से देंगे, पुष्प रखेंगे। तो इसी वजह से जहाँ पे भी आपने माता की फोटो रखी है या माता की मूर्ति रखी है, उसके नीचे कुछ पुष्प रखने चाहिए, जिससे माँ आके वहाँ पर बैठे। अब क्या करेंगे, अब हम सबसे पहले पुराना तरीका क्या होता था, सबसे पहले जो भी हमारे घर पे आता था हम उसके पाँव धोते थे, है ना। तो इसको बोलेंगे पाद्य, पाद्य। तो हम माता के पांव धोएंगे, दोनों पांव राइट और लेफ्ट पाद्य धोएंगे। उसके बाद में हम अर्घ्य देंगे, मतलब हाथ धोएंगे माता जी के, है ना। और ये हम किससे करेंगे, आचमनी से करेंगे। आचमनी होती है ना, जैसे कि अपने पास में बर्तन, अपने पास में स्पून होता है, उसी तरह से आचमनी कॉपर की बनी हुई होती है, उसे बोलते हैं आचमनी। तो इससे ये काम करेंगे अपन। स्टील के बर्तन जनरली अपन यूज़ में नहीं लेते हैं, नहीं लेने चाहिए अपन को। कॉपर के या तांबे के इस तरह के बर्तन अपन को या चांदी के यूज़ में लेने चाहिए। अब आपने क्या किया, माँ के सबसे पहले काम आपने आह्वान दिया, आह्वान किया, फिर आपने आसन दिया, आसन देने के बाद माता के हाथ धोए, इसको बोल दिया पाद्य, और उसके बाद में आपने अर्घ्य दिया। अर्घ्य क्या हुआ कि माँ के हाथ धो दिए, उसके बाद में अर्घ्य के बाद में अपन अर्घ्य मैंने अर्पण करने वाली चीज़, जिसके अंदर पानी के अंदर चंदन मिला के आप इसको अर्घ्य बोलते हैं। जैसे अपन सूर्य को अर्घ्य देते हैं ना, उसी तरह से ये अर्घ्य हो गया। उसके बाद में अब क्या होगा, अर्घ्य के बाद में क्या होगा, अर्घ्य के बाद में होगा आचमन, मतलब कि शुद्धिकरण। शुद्धिकरण माता को अपन 3 बार पानी पिलाएंगे, आचमनी से आप पिला सकते हैं और मंत्रों के साथ, या फिर इस तरह से अपन माता को पानी पिलाएंगे। तो अब अपन ने ये काम कर दिया। अब अपन क्या करेंगे, अब माता को अपन स्नान करवाएंगे। तो स्नान करवाने के लिए 8 चीज़ें होनी जरूरी है। ये 8 चीज़ें किस तरह की है मैं आपको बताता हूँ। लाइन से लगी हुई होगी। स्नान इन 8 चीज़ों से करवाया जाता है, है ना। किन किन चीज़ों से करवाया जाता है, तो इसको माता की अगर आपके पास में मूर्ति है तो आप उसको किसी कॉपर के बर्तन में रख दीजिए और फिर माता जी को आचमनी से उससे स्नान करवा दीजिए मंत्र बोलते हुए। या अगर आपके पास में ऐसा नहीं है, केवल फोटो फ्रेम है, तो माता जी को छींटे दे दीजिए। इस तरह से आप काम कर सकते हैं। तो स्नान सबसे पहले दधी, दधी हो गया, दूध हो गया, घृत हो गया, मधु हो गया, शर्करा हो गया, पंचामृत हो गया, गंधोदक हो गया और शुद्धोदक हो गया। ये अपने 8 चीज़ें। तो इसमें दधी माने दही हो गया, दूध का पता ही है, घृत माने गाय का घी हो गया, मधु माने होता है हनी, हनी ये पता हो गया, शर्करा माने अपनी खांड हो गई, और पंचामृत बनाना आपको आता ही होगा, पंचामृत वो हो गया, और गंधोदक माने, गंधोदक मतलब हो गया चंदन मिला हुआ पानी, और शुद्धोदक हो गया गंगा जल। तो इन सब लास्ट में जो है हम गंगा जल से स्नान कराएंगे, और बीच बीच में दूध के बाद में जब स्नान कराएंगे तो वापस पानी से कराएंगे, फिर दही के बाद में वापस स्नान कराएंगे तो वापस पानी यूज़ करते रहेंगे, और उसके बाद में अगला जो मैंने यहाँ पे लिस्ट बना रखी है उस तरह से अपन माँ को स्नान करवाते रहेंगे। और अगर इस समय हम चाहें, अगर हम चाहें तो श्री देव्य अथर्वशीर्ष का पाठ करते हुए माँ का यहाँ पर अभिषेक भी कर सकते हैं, जिस चीज़ से भी हम चाहें, हनी से चाहें तो हनी से, दूध से चाहें तो दूध से। इस चीज़ से हम यहाँ पर श्री देव्य अथर्वशीर्ष का पाठ करते हुए माँ का अभिषेक भी इस वक्त हम कर सकते हैं। तो अब हमने एक थाली में देखो यहाँ पर एक इमेज में दिख रहा होगा आपको, एक थाली दिख रही होगी। तो जिन भी चीज़ों से हमें माँ को स्नान करवानी है उनकी हमने एक अलग ही थाली बना के रखी है जिसे हम भूले ही नहीं। और इन सब के मंत्र भी होते हैं, वो आपको चाहें तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट करें, मैं आपको सेंड कर दूंगा। अब हमारा अगला क्या सीन रहेगा, अब हम माँ को वस्त्र अर्पित करेंगे। गंगा जल से स्नान करवाने के बाद में माँ को वस्त्र और उपवस्त्र भेंट करेंगे। उसके बाद में सौभाग्य सूत्र, सौभाग्य सूत्र भेंट करेंगे। उसके बाद में पुष्प है, पुष्पमाला है, अलंकार का मतलब होता है आभूषण, आभूषण सेट करेंगे। फिर बिल्व पत्र, फिर सिंदूर, अबीर गुलाल, परिमल द्रव्य, गंध, हरिद्रा चूर्ण, कुमकुम, अक्षत, ये सब कुछ अर्पित करेंगे। तो यहाँ पर आपको एक थाली दिख रही होगी, इस थाली में ये सब चीज़ें जो मैंने बोली है हमने जमा के रखी है। तो धीरे धीरे हम माँ को मंत्र बोलते रहेंगे और अर्पित करते रहेंगे, और ये लिस्ट के अनुसार चलता रहेगा काम। और सबके मंत्र हैं, अगर चाहिए तो मुझसे कांटेक्ट करना, मैं सेंड कर दूंगा। और ये थाली में जमा हुआ होगा तो ढूंढना भी नहीं पड़ेगा, ठीक है।
अब उसके बाद में हम क्या करेंगे, धूप करेंगे, दीप करेंगे। नैवेद्य का मतलब होता है मिठाई, मिठाई अर्पित करेंगे भगवान को, और फिर ऋतुफल, और ऋतुफल अर्पित करने के बाद में माता जी का अपन वापस आचमन करेंगे, मुंह वापस एक बार साफ करेंगे और माँ का मुंह शुद्धिकरण करेंगे। और उसके बाद में हम तांबुल और दक्षिणा, तांबुल माने पान जो होता है, पान चढ़ाएंगे और फिर दक्षिणा अर्पित करेंगे। तो यह सब कुछ विधि है। इस विधि को मैंने बहुत ही सरल शब्दों में बता दिया है और पूरी आपको दो थालियां जमा के रख देनी है पहले से ही, और वो थाली के फोटो मैंने यहाँ पर देख ही रखे हैं किस तरह से आपको थाली जमानी है। एक तो मैंने आपको यह बता दिया है कि स्नान करने के लिए और बाकी दूसरे सारे कार्यक्रम करने के लिए किस तरह से आपको करना है, और उन सबका मंत्र है। अगर आप चाहिए तो मुझसे कॉन्टेक्ट करें। तो इस सरल विधि से हम माँ देवी की पूजा कर लेंगे। kalash sthapna की, जौ के बीज बो दिए और उसके बाद में इस विधि से माता की पूजा कर ली। तो अब यह काम अपना हो गया। अब अपन चाहते हैं कि अपन दुर्गा सप्तशती का पाठ करें, कई लोग करते हैं, तो हम वो किस तरह से करें, तो इसके भी बहुत अच्छी विधि है। वह शास्त्रोक्त विधि मैं आपको बता देता हूं कि किस तरह से हमें दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहिए। तो सबसे पहले अगर हम दुर्गा की सप्तशती का पाठ करना चाहते हैं तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा, सापोद्वार मंत्र होता है। ये पूरी एक लिस्ट है किस तरह से हमें करना है, यह भी बहुत बड़ा प्रोसीजर है। तो इसके यहाँ पर इमेजें आएगी किस तरह अपन को करना है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, किस तरह से ये पूरे क्रम फॉलो करने हैं। ये जो नंबर दिए गए हैं ना, ये पूरे क्रम के अनुसार है। पहले नंबर पे ये होगा, दूसरे पे ये होगा, तीसरे पे ये होगा। तो ये आपके लिए मैंने तैयार किया है जिससे आप भटके नहीं कि किसके बाद में क्या करना है, क्योंकि बुक में एक आगे दे रखा है, एक पीछे दे रखा है, तो उसमें आप भटके नहीं। तो इस वजह से मैंने पूरी एक लिस्ट बना रखी है और उसी क्रम में आपको ये क्रम फॉलो करते हुए करना चाहिए। तो अगर हम दुर्गा पूजा पाठ कर रहे हैं, दुर्गा सप्तशती का पाठ कर रहे हैं, तो हमें सबसे पहले शापोदार मंत्र पढ़ना होगा। और यह शापोदार मंत्र कितनी बार पढ़ेंगे, 7 बार। फिर हम पढ़ेंगे उत्कीलन मंत्र, ये पढ़ेंगे हम 21 बार। फिर हम पढ़ेंगे मृत संजीवनी मंत्र, यह पढ़ेंगे हम 7 बार। फिर हम मारीच कल्प का सप्तशती मंत्र पढ़ेंगे, या फिर रुद्रायमल महामंत्र जो इन्होंने दिया था, चंडी का साप विमोचन मंत्र 4 नंबर, उन दोनों में से कोई एक पढ़ेंगे, या तो रुद्रा में <clears throat> रुद्रायमल का पढ़ेंगे या मारीच कल्प का पढ़ेंगे, इन दोनों में से कुछ एक अपन पढ़ेंगे। और ये बात ध्यान रखना, ये पूरा क्रम आपको फॉलो करना है। और जहां मैंने 7 बार लिखा है, 21 बार लिखा है, 7 बार लिखा है, ये हमें उसी तरह से करना होगा। उसके बाद में हम पांचवें नंबर पर क्या करेंगे, हम देवी कवच का पाठ करेंगे। फिर हम छठे नंबर पर अर्गला स्त्रोत करेंगे, फिर सातवें पर कीलक करेंगे, फिर आठवें पर रात्रि सूक्त करेंगे, फिर 9 पर विधिवत निर्माण जप करेंगे, नौवें नंबर पर विधिवत निर्माण जप करेंगे। फिर 10वें नंबर पर हम दुर्गा सप्तशती पाठ करेंगे। तो दुर्गा सप्तशती का पाठ जो शुरू होगा वो 10वें नंबर पर जाके शुरू होगा। उससे पहले हमें ये 9 चीज़ें करनी होगी। और दुर्गा सप्तशती का पाठ हम चाहें तो एक ही दिन में पहले से लेकर 13 अध्याय पूरे पढ़ सकते हैं, या फिर हम चाहें तो पहले दिन कौन सा पढ़ें, दूसरे दिन कौन सा पढ़ें, तीसरे दिन, तो उसके लिए मैं अलग से लिस्ट देने वाला हूँ, वो आप देख लेना। तो अभी तो आप ये पढ़ लो कि अगर आप <clears throat> दुर्गा सप्तशती का पाठ 10वें नंबर पर आएगा। और इसके बाद में वापस हम विधिवत निर्माण जप की एक माला करेंगे, पहले भी एक माला की, बाद में भी एक माला करेंगे। उसके बाद में वापस सापोद्वार मंत्र पढ़ेंगे 7 सात बार, फिर उत्कीलन मंत्र पढ़ेंगे इक्कीस बार, और उसके बाद में मर्त संजीवनी मंत्र पढ़ेंगे सात बार। तो इस तरह से ये जो चौदह काम हम करेंगे, उसके बाद में हम क्या करेंगे, उसके बाद में हम देवी सूक्त पढ़ेंगे और फिर उसके बाद में तीनों रहस्य पढ़ेंगे, प्राथमिक रहस्य, वैकृतिक रहस्य और मूर्ति रहस्य, और उसके बाद में हम क्षमा प्रार्थना करेंगे। तो इतना बड़ा प्रोसीजर है, यह सत्रह स्टेप आपको फॉलो करने पड़ेंगे अगर आप दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहते हैं। तो यह बहुत ही लंबा कार्यक्रम होता है। इसके अंदर कम से कम आप अगर बहुत हमेशा नित्य प्रतिदिन करते रहते हैं तो आपको डेढ़ से दो घंटे का टाइम लगेगा, और अगर आप पहली बार कर रहे हैं तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है, ढाई घंटे तीन घंटे तक भी आपको लग सकते हैं, ढाई से तीन घंटे लग सकते हैं। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि संस्कृत में थोड़ा टाइम कम लगता है, हिंदी में टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है, लेकिन संस्कृत हर कोई पढ़ नहीं सकता, तो जो हिंदी में पढ़ना चाहते हैं वो हिंदी में पढ़ें। और अगर आपके अंदर भावना मजबूत है तो तीन घंटे साढ़े तीन घंटे आपके लिए कोई बड़ी बात नहीं है, और पहले दिन ज़्यादा लगेगा, धीरे धीरे आपको कम लगने लगेगा। तो इस तरह से अपन को ये सारा क्रम फॉलो करेंगे, तब जाके हमारा दुर्गा सप्तशती का पाठ कंप्लीट होगा। और उसके बाद में अपन को सिद्ध कुंजिका स्तोत्रम का पाठ भी जरूर करना चाहिए, क्योंकि महादेव जी ने कहा है ये बात कि सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ करने पर ही दुर्गा सप्तशती के पाठ का फल मिलता है। तो हमें दुर्गा सप्तशती के पाठ के साथ में सिद्ध कुंजिका स्तोत्रम का पाठ भी करना चाहिए। अब यहाँ पर एक स्लाइड आ रही होगी। अगर दुर्गा सप्तशती के अपने पास में तेरह पाठ हैं, अगर हम एक ही दिन में सारे नहीं करना चाहते तो हमें किस दिन कौन सा कौन सा करना चाहिए वो मैं बता देता हूँ। तो पहले दिन आपको पहला पाठ करना चाहिए, दूसरे दिन आपको जो है दूसरा और तीसरा करना चाहिए, तीसरे दिन आपको चौथा पाठ करना चाहिए, और चौथे दिन आपको पांचवा, छठा, सातवां, आठवां करना चाहिए, और पांचवें दिन नौवां और दसवां, और छठे दिन आपको ग्यारहवां, और सातवें दिन जो है बारहवां और तेरहवां दिख रहा होगा। तो इस तरह से अपन को सात दिन में दुर्गा सप्तशती के पाठ कंप्लीट कर लेने चाहिए, लेकिन प्रोसीजर वही रहेगा, एक नंबर से लेकर सत्रह नंबर वाला। तो इस तरह से हम दुर्गा सप्तशती का पाठ करेंगे। अब मैंने आपको ये बताया कि यह बहुत ही लंबा प्रोसीजर है, आप करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात है अगर आप करते हैं तो। और अगर आप हिंदी में करेंगे ना तो आपको माता के बारे में, माता की जो माया है उसको आप जान पाएंगे कि यह कितनी बलवान है, कितनी शक्ति रूपिणी है। और इसके अंदर जब आप माता की पूजा करेंगे तो केवल माता की पूजा नहीं होगी, सरस्वती जी की भी होगी, लक्ष्मी जी की भी होगी, सबकी होगी, माँ दुर्गा की भी होगी। और आपको यह समझ में भी आएगा कि महालक्ष्मी और लक्ष्मी में क्या अंतर है। आपको यह भी समझ में आएगा कि दुर्गा में, सरस्वती में और गौरी में क्या संबंध है। तो इन सबको करना चाहिए। कम से कम एक दिन तो आप ऐसा चुने जिस दिन आप तीन चार दिन, तीन चार घंटे का टाइम दें और सबको हिंदी में पढ़ें, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और अगर आप नहीं कर सकते, अगर आप किसी कारणवश नहीं कर सकते तो फिर आप क्या करें, तो मैं आपको कहूँगा सिद्ध कुंजिका स्तोत्रम का पाठ करें और माँ भगवती देवी के बत्तीस नाम जो हैं यहाँ पर दे रखे हैं, माँ भगवती देवी के बत्तीस नाम हैं ये, इनका आप नित्य प्रतिदिन पाठ करें। माँ ने कहा है कि जो भी मेरे इन बत्तीस नामों का जप करेगा उनको मैं सारे फल दूंगी।
सारे फल मिलेंगे उनको। तो अगर आप इतना नहीं कर सकते तो हम आपके लिए यहाँ पे यह बत्तीस नाम लेके आए हैं। जैसे नंबर पहला, इनका क्रम नहीं बदलना चाहिए, ये ध्यान रखना। जैसे मैंने एक नंबर पे लिखा है तो पहले एक नंबर वाले ही नाम लेना है, फिर दो नंबर लिखा है तो फिर दो नंबर वाले का ही नाम लेना है। जैसे पहला नंबर है दुर्गा, दुर्गा तशमनी, दुर्गा पदी निवारणी, दुर्गमच्छेदनी, दुर्ग साधिनी, पाँच नंबर पर। तो इस तरह से इनका नाम लेंगे। अब ये दूसरी लिस्ट में देखो, दुर्गमाग्र पर्दा पंद्रह नंबर पर, दुर्गम विज्ञा, तो इस तरह से सोलह नंबर पर। तो इस तरह से आपको माँ भगवती के बत्तीस नाम लेने चाहिए। अगर आप वो सब कुछ नहीं कर सकते तो सिद्ध कुंजिका स्तोत्रम का पाठ कीजिए, इन बत्तीस नाम का जप कीजिए और एक सबसे बड़ा मंत्र माँ का जो है माँ का निर्वाण जप मंत्र, अगर वह कर सकें तो बहुत ही अच्छी माँ है, बहुत ही अच्छी बात है। उस मंत्र की रोज जितनी ज़्यादा हो सके उतनी आप जाप कीजिए, निर्वाण मंत्र का जाप कीजिए, इससे भी आपकी सारी इच्छाएं पूरी होगी। और विशेष बात, माँ को लाल फूल विशेष प्रिय है, तो माँ को आप लाल फूल और लाल वस्त्र चढ़ाएं। तो यहाँ पर मैंने भक्तों कोशिश की है कि आपको बहुत ही सरल शब्दों में यह बता सकूं कि हमें माँ की पूजा कैसे करनी चाहिए। उम्मीद करता हूँ आपको यह अच्छा लगा होगा। एक आपसे निवेदन है कि पूजा में कई लोग अलग-अलग तरह की विधियाँ मानते हैं, अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग विधियां चलती है। कहीं पंडित अपने गुरु को फॉलो करते हुए कुछ अलग-अलग बात करते हैं, तो हो सकता है हमसे कुछ गलती हो गई हो या उन्हें लगे कि हमसे कुछ गलती हो गई है। तो केवल आप इतना करें कि हमारे कमेंट बॉक्स में जाएं और हमें बताएं कि यहाँ पर हम गलत हैं, तो हम उसको आगे चल के सुधारने की कोशिश करेंगे, चार लोगों से बात करेंगे, क्योंकि हर चीज़ परफेक्ट नहीं हो सकती, समय के साथ ही परफेक्ट होती है। तो अगर कुछ गलत हो तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं अगर आपको कुछ गलत लगता है तो। यहाँ पर मैंने तो कोशिश तो की है कि कुछ भी गलती नहीं हो, लेकिन जो बड़े विद्वान होते हैं, जो इसमें बहुत लंबे समय से लगे हुए हैं, जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी लगा दी है इसमें, वह कुछ न कुछ कमी जरूर निकाल सकते हैं। और अगर निकालेंगे तो हमें अच्छा लगेगा और हम अपने अगले वीडियो में उसको जरूर सुधारेंगे। और कमेंट बॉक्स में हम ये बताएंगे भी, आप सब भी हमारे कमेंट बॉक्स को चेक करते रहिए कि अगर कोई गलती हुई है तो हम वहाँ पर बता सकें कि भाई ये गलती हुई है। ओके, उम्मीद करता हूँ आप सबको ये अच्छा लगा होगा। सभी लोगों से निवेदन कि हमारे चैनल को जरूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जय माता दी।